नमस्कार मैं अनुडाक्षरी और आप देखना सुरू कर चुके हैं अपना अरडियानी आज दिनांग 25 अगस्त 2022 दिन बिड़स्पतिवार को बिजली ओफिस कारियाले अरडिया के मुख्य द्वार पर चार वर्ट पुर बिना किसी सूचना के हटाएगे विधुत कर्मी मानवबल के द्वारा धरना परदसन किया गया आपको बताते चले कि लगवग चार वर्ट पुर 26 विधुत कर्मी कारिकर है मानवबल को बिना किसी सूचना के ही कारिसे पदमुक्त कर दिया गया था और इसके अस्थान पर नए विदूत करम चार्णी हो रख लिया गया बिना किसी अनुभ़ण एंव योगता के इन सभी करम चार्यों को रख कर पुराने कर्मियों को हटा दिया गया चार साल से ये सभी पिरित विदूत कर्मी बिरुदकार और हुपमडी की कगार पर हैं। इन सबी धरना दे रहें मानोबल का कहना है कि हमारे एगारा सुप्रियम मांग के साथ पुनह कारे पर मुझे रखा जाओ। आरे पॉनस का भुकतान करो और ताली मानबल को वापस करो वापस करो खरम कानुनो का अनुपालन करो हमारी मांगे जाओ है जाओ है नमस्कार मैं नुडाक्षरी और आप देखना सुरू कर चुके हैं अपना रेडिया नूज अभी मैं बिजली ऑफिस काडिया लेके आगे कुछ बिजली कडमी धर्ना दे रहे हैं उनसे जानते हैं कि क्यों ये धर्ना दे रहे हैं और कितने दिनों के संगर्ष जहला है जिस तरह से आक्डुस प्रह से इन लोगों का है यूनियन के आवान पे 11 सुत्री मांगों को लेकर हर्ताल पे गए थे और 28 एगारों 2018 को हर्ताल के आने के पस्चात हम लोग जब अपने काड़े पे गए डूटी जॉइन करने के लिए तो हम लोगों को बताया गया कि आप लोग को काड़े से मुक्त कर दिया गया बीना सूच है कि जो हम लोग 13 से बहाल हुए है उसका अभी तक बकाया बोनस रासियम लोग का भुकतान नहीं हुआ है हम लोगो 26 दिन का काड़े दिवस का रुपिया दे जाता है और 30 दिन का काम लिया जाता है जिसका घंटे का कोई गारेंटी नहीं कि कितने घंटे आप काम करेंगा चुविस गंटे भी कराएगा आपसे 12 गंटे भी करा सकता है लेकि 24 गंटे कंट्यून्यूं आफ कार्मी काम करते हैं अब हम लोग कारी नहीं कर रहा है और हम लोग आगे वूच ने लेवर कोर्ट में हम लोग का मामला चल रहा है जब आपको हटाये गया तो बिना सूचना कि आपको काड़े से मुक्त कर दीया मतलब हटा दिया गया और उसका आप के बना में जैसे आप काम करे है बखानुन के द्वार नहीं किया जाता है और उच्छे नियाले का आदेश है कि समाने काम का समाने वेतन देना जो कि नặt हो चाहरा मिरा जो कि नियमी तो कर बी कर्मिर उने समस्ट उनके पैसा आप लोगों को सब्सक्रवार में लंगा सब्सक्राइब कर्मिर कोई इंतिजाम नहीं और कि लिए लिए इस नहीं पर वी चार वर्स से आप लोग सेवा से मुख थे, मतलब कुछ काम नहीं कर पा रहे हैं और आप जब काम छोड़े थे, काड़े छोड़े थे, तो उस वक्त भी आप लोग का पैसा बांकी था, वो भी आपको बकाया नहीं मिला है हम लोग का बॉनस का बकाया रासी है अभी, बॉनस का नहीं मिल रहा है, और हम लोग का और भी सेलरी में से कुछ लंबित है, जो अगर विभाग जाच करेगे तो पता चलेगा उनको, लेकिन में मुद्दा ये है कि हम लोग का बॉनस जो 2013 से बांकी है, जो भी कर्मी अभी कार है और जो काड़ से बाहर है, जो हर्ताली मानवबल है, उन सभी का बॉनस जल्द से जल्द भुकतान होना चाहिए, अच्छा और ये बताइए कि कितने लोग हैं आप लोग जो बिजली विभाग में मानवबल के तोर पे काम कर रहे थे, टोटल अभी हम लोग अभी 23 आदमी अब किस माध्यम से उन लोग को बहाल करके रख लिया गया, अब चाहिए मोटी रकम लेके बहाल किया हो, या किसी सोर्सेक्स के माध्यम से बहाल किया हो, लेकिन उन लोग अभी वी कारीरत है, जिनने बहुत सारे लोग हैं, जो हम लोग के साथ कारे पर बहार हुए थे, हर् और भी हमारे साथी है जो कि देली कडमी ही है इनसे भी जानते हैं कि क्या इनका समस्या है किस तरह से चार सालों से ये अपने दिन्चरिया को चला रहे हैं घर-पडिवार को चला रहे हैं क्या नाम है आपका मेरा नाम नितेश कुमार निराला अरडिया टौन सेक्शन में हम मानबल के रूप में लाइन्मेन थे और हम 184-2018 को हर्ताल में गए थे और हर्ताल के पस्चाद हम वापसी आएंगी तुम लोग जाओ जुवाइन करो हम जुवाइन करने हैं एस्कूटीब इंजिनियर ने हमको बोला गिया कि तुम्हा लेक को हटा दिया गिया तुम लोग के वज़े से हम लोग बहाल कर लिया है बैकल्पिक में और हमने बोला सर कि हमारा तो हर्ताल जाइज था सर हमने लिखित में लिखित में गिया था हमने अपने जुनियर इंजिन और बीना सुचना का टर्मिनेट कर दिया गिया और मेरे साथ में जो भी लोग बाहर हुए और उनको मोटी रकम हो या किनी के सोर्स हो या किनी के दवाप में उनको बहाल कर लिया गिया और हम लोग पुना चार साल से हम लोग बाहर है और हम लोग रोट में और क्या बताएं अ 11 सुतरी में हम लोग का मांग है हम लोग को नियुमेत्त का वेतन में चाहिए और डूटी का जो मेरा समय है वो निरधारित किया जाए और हमारे अंग का और संरक्षन का रख्षा किया जाए мед以上 हो या जो बी हो तो वो सुधीधा आज तक हम लोग को 13 का बात, हम 13 के agreement में हमें 13 से बहाल हूँ, वो agreement में है agency हो या automotive हूँ, जो भी हमको बहाल किया हम उनसे agreement में कार्च कर देते हैं, कार्च का मेरा कोई limit नहीं है और समय नहीं है, कभी भी 12 बजल रात में line breakdown हो, तो उसमें sir बोलते हैं, कहां ह सोई हुए राते हैं अपने घर बाल बच्चा को छोड़के लाइन को एटेंड करते हैं ब्रेकडाउन को एटेंड करते हैं आज हमारा लाइन आड़िया आरेस पीज़े से ग्रीट से आता है पहले मेरा लाइन फारिसंग ग्रीट से आता था उसको भी हम लोग 12 बजे हो दू बल के सांथ सोसन किया जारा अच्हे जब आप लोग पहले कारेर थे तो आप लोग को कुछ एगरिमेंट या किस तरह से आप Water को मतलब जॉब के लिए रखा गया था था मेरे पास एगरिमेंट हैz थेरो में एगरिमेंट जो हुआ है वह कोई सर्त नहीं कंपनी हो या एक्सिडेंट भी हुआ, उसमें मुझे कोई मभजा नहीं मिला, और हमारे एजन्सी हो या एनवीपीडिसल के वरिये पधिकारी, मतलब स्कूटीब इजने डिविजन लेबल में स्कूटीब सर होते हैं, वो कोई हम लोग को रिफेंस नहीं दिये हैं, और डूटी पर डूटी, जिस तरिका से मजदूर को डूटी लिया जाता है, तिन गंटा, चार गंटा, पांच गं हैं, तो बिजली विवाग के जो पतादी काड़ी हैं, उनको आप क्या करना चाहें, वो बिना सुचना के हम लोग को बाहर किये हैं, इसके लिए जो भी कानून है, उसके अंदर में उसको करवाई की जाए, और जाच की जाए कि इनको किस तरीका जटाएगा है, ना सुचना ना कुछ, और हम सुचना दे के अपने सेक्शन में हो या डिवीजन में हो, मैंने सुचना दे के जिनके अंदर काम कर रहा था, हम उनको सुचना दे के हम हरताल पर गाए हैं, यूनियन के आववान में, आपका क्या नाम हुआ? मेरा नाम स्यामल घोस है, अरारिया सहरी का मानमबल में बाहल थे, हम लोग भी 2013 में, और हम लोग तिन सुत्री मांग कर लिए, गए थाट, उस जब हरताल खतम हुआ, तब हम लोग से लोटे, हम लोग सब आपनापनाम जाकर के, ओपीस में जाकर के बोले, कि हम लोग जो नि सब्सक्राइब, तो आप लोग तो जो नियोक्त किया थे, कौन किया थे? अभी वो लोग जो पता दिकाडी से बेट हुई आपकी आपकी अपका क्या मांग है क्या चाहते हैं अपकी आपका क्या चाहते हैं से इतना दिन से काम करके आ रहे हैं आज हम लोग को रखा है नया कडमी को रखा है कुछ योगिता वगड़ा भी है या कुछ लोग को लोग को लेकर ने लोग को भाले कर ले रहे हैं तो इस चीज़ को लेके डीम साहब को आवेदन या कुछ इस तरह का पदादिकाड़ी लोग को दिये हैं नहीं हैं तो जैसा कि आपने देखा कि लगभग सभी लोग का 26 लोग इन्होंने बताए 28 लोग सभी लोग का एक ही समस्या है कि 4 साल से इन लोग को हटा दिया गया है मतलब बिना किसी सूचना दिये और कुछ बकाय भी बोनस बकाय भी रुपया था प्रफया था इन लोग को अब दक मिल पाया है